Hello everyone, welcome back to the HIRDEY BATCH of RADHIKA CLASSES. So this is the fourth lecture of chapter Aldehydes, Ketones and Carboxylic Acid. आज की क्लास में हम preparation of aldehydes as well as ketones पढ़ेंगे। मतलब ये वो फोर मेथड होंगे जिससे आप एल्डिहाइड भी बना सकते हो और आप कीटोन भी बना सकते हो, ठीक है, दोनों के लिए होंगे। तो आज की क्लास में सिर्फ फोर मेथड्स पढ़ने हैं, ठीक है। तो आज का आपका टॉपिक होने वाला है preparation of aldehydes and ketones, ठीक है, दोनों को प्रिपेयर करेंगे कि कैसे कैसे होगा ये, ठीक। तो इसमें क्या करने हैं, वो फोर मेथड वो होंगे जिनसे हमने कैसे डिराइव होगा वो देखेंगे। तो पहला क्या होगा, हम अल्कोहल से, अल्कोहल का यूज करके Aldehydes और Ketones बनाएँगे। अल्कोहल का यूज करके Aldehydes या Ketones बनाएँगे। इसको फर्दर दो पार्ट में ब्रेक करेंगे, ठीक है, फर्दर टू पार्ट में, एक बार ऑक्सीडेशन, एक बार डिहाइड्रोजिनेशन। वैसे ये एक ही बात है, लेकिन जैसे एनसीईआरटी में लिखा हुआ है उसी तरीके से इसको लिखेंगे कि अल्कोहल में ऑक्सीडेशन कर दो या फिर उसको क्या बोलेंगे, उसकी डिहाइड्रोजिनेशन। एक एक करके मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। उसके बाद अल्कोहल से Aldehydes एंड Ketones बनाएंगे, एक बार उसमें ऑक्सीडेशन करेंगे और एक बार उसकी डिहाइड्रोजिनेशन। मतलब एक ही है, लेकिन हम पढ़ेंगे कैसे कि हमने किसको कैसे अलग किया। दूसरा मेथड हम क्या करेंगे, एल्कीन से, एल्कीन से Aldehydes एंड Ketones बनाएंगे, एल्कीन से Aldehydes एंड Ketones बनाएंगे। तीसरा हम एल्काइन से Aldehydes एंड Ketones बनाएंगे, एल्काइन से Aldehydes एंड Ketones बनाएंगे, ठीक। तो अब आपको ध्यान रखना है, कैसे ध्यान रखोगे Aldehydes एंड Ketones कैसे बनाए जा रहे हैं, कैसे ध्यान रखोगे। जब आपको कन्वर्ट करने के लिए दे दें और बोलें कन्वर्जन आ गई, कैसे ध्यान रखोगे। ओल जो है, ओल, ओल मतलब अल्कोहल, ओल किसमें चेंज हो रहा है, अल में या फिर ओन में, ठीक है। तो आपने ये वाली रिएक्शन करनी है, ओल अल्कोहल का किसमें कन्वर्ट करेंगे, अल में या ओन में। तो इसका मतलब ये हो गया। इसमें क्या होगा, ईन, ये लास्ट के तीन, ईन जो है वो किसमें कन्वर्ट होगा आपका, अल में या फिर ओन में। ये पढ़ेंगे हम, अल में या ओन में, मतलब हेक्सीन कन्वर्टेड टू हेक्सेनल। तो आपने लास्ट वाले देखनी है, ene converted to al, ene converted to one. इधर आप क्या ध्यान रखोगे, Yne converted to अल या फिर ओन। तो आप इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर लो। वो तीन पार्ट आपके क्या होने वाले हैं जो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं कि आपको ऐसे लर्न हो जाए कि आप पहली रिएक्शन कौन सी करने वाले हो जिसमें क्या होगा, ओल, अल या ओन में चेंज करना है। ओल पीछे हेक्सेनोल, ओल, ओल को हटाओ, वहाँ अल लगाना है, तो क्या करें। दूसरी रिएक्शन में क्या बोलोगे, ईन, ईन को हटा के अल करना है, ईन को हटा के अल करना है या ओन करना है। थर्ड रिएक्शन में क्या बोलोगे, आइन को हटाना है, वाई एन, इसको हटाना है, इसको ओल करना है, तो कैसे करें, ओल नहीं सॉरी अल करना है या ऑन करना है, तो कैसे करें, ठीक। तो तीन रिएक्शन, ठीक। आपने क्या करना है, फिर दोबारा से देखो क्या करेंगे हम इस रिएक्शन में, आप क्या ध्यान रखोगे। सबसे पहले हमने बनाना क्या है, आज का हमारा काम क्या होने वाला है, यहाँ पे हम क्या प्रिपेयर कर रहे हैं, अल या फिर ओन, कोई भी कॉरेस्पॉन्डिंग हो सकता है, किससे, किससे, ओल से, ईन से या फिर आइन से, ठीक है। इसके आगे कुछ भी नंबर हो सकता है, ethane, propane, propane ethene, propyne, propanol. हमने हर चीज को अल या ओन में चेंज कर देना है। तो आज का हमारा काम बस इतना होगा कि हम क्या करें कि ये कन्वर्जन हो सके, ठीक है। हम क्या करें कि ये कन्वर्जन हो सके, ऐसा क्या डालें कि ये कन्वर्ट हो जाए, ठीक है। तो एक एक करके पढ़ेंगे। आपने जब नोट्स बनाने हैं तब आपको बस इतनी सी बात का ध्यान हो कि आपके माइंड में जब कन्वर्जन आ जाए आपको ये पता लग जाए मैंने तीन रिएक्शन पहले पढ़ी थी, उन तीन रिएक्शन में क्या था, क्या था पहले में, क्या था, ओल कैसे किस में चेंज होगा, अल या ओन में, ठीक है। तो इसी तरह से करते रहोगे आपको ऑर्गेनिक याद हो जाएगी। ईन किस में कन्वर्ट करना है, ओल या, अ, अल या ओन में। आइन किस में कन्वर्ट करना है, अल या ओन में, ठीक है। तो कैसे करेंगे, पहला मेथड यूज करते हैं। तो फर्स्ट मेथड था हमारे पास जिसमें क्या होगा, अल्कोहल, अल्कोहल चेंज हो जाएगी Aldehydes में या फिर Ketones में, ठीक है, Aldehydes में या फिर Ketones में। तो मतलब क्या है इसका, आप कैसे ध्यान रखोगे, ओल को चेंज करना है अल या ओन में, ठीक है, किसमें चेंज करना है, अल या ओन में। कैसे करें, मैंने ना सबसे पहले एक एग्जांपल लिया, मतलब मुझे ये कन्वर्जन करने के लिए दे दिया कि हेक्सेनॉल है, हेक्सेनॉल है और उसको कन्वर्ट कर दो किसमें, हेक्सेनल में, ठीक है, हेक्सेनल में। मैंने सिर्फ लास्ट के लेटर्स देखे तो मुझे ये ओल को अल में चेंज करना है, ठीक है। अब दूसरा काम क्या होगा, जब कोई स्ट्रक्चर आए, कोई भी कन्वर्जन आए तो उसका स्ट्रक्चर बनाओ। One two three four five and six, H H complete कर लिए, अल भी बना दिया, all sorry C H two C H two C H two O H, ये मेरा हेक्सेनॉल तो बन गया। अब इसको किस में कन्वर्ट करना है, अल में, तो क्या बनेगा, C H three C H two C H two C H two C H two C H O. तो मुझे ये दिखा कि क्या कन्वर्ट हो रहा है। बिल्कुल ध्यान से अगर हम इसको देखते हैं तो मुझे बिल्कुल ध्यान से आप देखते हो तो आपको क्या दिखा, कार्बन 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 सब बराबर हैं, सिर्फ जो चेंज आ रहा है ना वो कहाँ पे आ रहा है, इधर। कहाँ पे आ रहा है, इधर, इधर, ठीक है, इधर कार्बन पे हमें कुछ चेंज दिख रहा है। क्या दिख रहा है, बाकी सारा तो बराबर है, इधर क्या दिख रहा है आपको, इधर दिख रहा है कि यहाँ पे टू हाइड्रोजन एक्स्ट्रा हैं जो वहां जाके क्या हो रहे हैं, रिमूव, जो वहां जाके क्या हो रहे हैं, रिमूव। मतलब क्या हुआ, आपने क्या करना है, हेक्सेनॉल को हेक्सेनल में चेंज करना है तो आपको दो हाइड्रोजन बाहर करने पड़ेंगे। दो हाइड्रोजन बाहर करने का मतलब क्या है, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन। तो अब रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन को क्या बोलते हैं, रिमूवल। यहां से इसको बनाने के लिए रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन होना जरूरी है, और रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन को करने के लिए क्या नाम दोगे, डी। डी मतलब ऑर्गेनिक में डी का मतलब रिमूवल, किसका, हाइड्रोजन का, तो डी हाइड्रोजिनेशन, क्या बोलेंगे इसको, डी हाइड्रोजिनेशन। क्या हो जाएगी इस रिएक्शन का नाम, डी हाइड्रोजिनेशन। तो अब ध्यान रखना, जब कभी भी आपको कन्वर्जन करने के लिए आए और आपको बोले हेक्सेनल है, हेक्सेनॉल है, हेक्सेनल बनाओ, स्ट्रक्चर बना के देखना क्या चीज की कमी लग रही है, कमी लगी हाइड्रोजन की, हाइड्रोजन कम होने हैं, कितने, दो, लिख दो डिहाइड्रोजनेशन रिएक्शन हो रही है। कौन सी रिएक्शन हो रही है, डीहाइड्रोजिनेशन रिएक्शन हो रही है। क्लियर है। अब डीहाइड्रोजिनेशन को एक और नाम भी देते हैं, वो दूसरा नाम क्या होता है, removal of hydrogen is also known as oxidation. क्या नाम बोलते हैं, ऑक्सीडेशन। तो ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन भी हो सकती है, ठीक है, ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन भी हो सकती है। तो जब कभी भी आप कोई कन्वर्जन करो और उस कन्वर्जन में आपने सबसे पहले क्या देखना है, बन क्या रहा है, कहाँ से स्टार्ट किया, हेक्सेनल से, सॉरी हेक्सेनल नॉल से बन क्या रहा है, हेक्सेनल। पहले नहीं समझ आ रहा, स्ट्रक्चर बना लो। स्ट्रक्चर बनाने पे देखो क्या क्या निकला। तो अभी तो हमने सिंपल सा किया कि इसमें से क्या निकल रहा है, दो एच निकल रहे हैं। दो एच निकलने को मतलब removal of hydrogen, removal of hydrogen को क्या नाम दे दोगे, रिमूव को बोलते हैं डी। क्या रिमूव हो रहा है, हाइड्रोजन, डीहाइड्रोजिनेशन रिएक्शन, एक नाम हो गया। दूसरा removal of hydrogen, tenth class से पढ़ते आ रहे हो, रिडॉक्स में पढ़ा था, removal of hydrogen is also known as oxidation. तो दो नाम तो आपको पता लग ही गए, एक इसको बोलते हैं डीहाइड्रोजिनेशन, दूसरा बोलते हैं ऑक्सीडेशन। ठीक है, तो ऐसे हम कर लेंगे। पर अब क्वेश्चन आता है, ऐसे तो चलो हो गया यहाँ से, लेकिन कुछ तो डालना पड़ेगा ना भाई, कुछ तो डालो उसके अंदर, कन्वर्ट करना है हेक्सेनॉल को हेक्सेनल में कन्वर्ट, ऐसे थोड़ी हो जाएगा कि कुछ हमें मिक्स करना पड़ेगा। तो क्या मिक्स करेंगे, ठीक है, तो क्या मिक्स करेंगे, तो अभी वही देखना है। दो नाम आपको पता लग गए कि कैसे आएगा, डिहाइड्रोजिनेशन इसका नाम पड़ा और कैसे इसका नाम क्या पड़ा, ऑक्सीडेशन। ठीक, तो ये आपके पास यहाँ से आपने देखना है कि किस तरीके से हम हाइड्रोजन को चेक करेंगे, फिर वहां पे जाके उसमें से निकल गए, रिमूव हो गए, दो नाम मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट, अब नेक्स्ट आपने जब कभी भी, अब ध्यान रखना, जब कभी भी रिएक्शन हो डीहाइड्रोजिनेशन, ठीक है, आपने इसमें क्या यूज करना है, एक रिएजेंट यूज करते हैं पीसीसी, पिरिडिन क्लोरोक्रोमेट, ठीक है, सीआरओ3 क्रोमियम ऑक्साइड, ठीक है, आप पीसीसी याद रख लो, पीसीसी से ये कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, डिहाइड्रोजिनेशन करने के लिए ये दो रिएजेंट कर लो। अब आपके एनसीईआरटी में बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तो आपको अगर आ जाए how you will convert hexano butanol to butanal, butanol to butanal, ठीक है, ब्यूटेनॉल टू ब्यूटेनल, तो आप क्या बोलोगे, क्या हो रही है, डिहाइड्रोजिनेशन हो रही है। ऑल को जब कभी भी अल में करना है या ओन में करना है, आपको ध्यान रखना है, एरो के ऊपर लिख दो पीसीसी, एरो के ऊपर लिख दो पीसीसी, क्लियर है, क्या लिख दोगे, पीसीसी, पिरिडिन क्लोरोक्रोमेट। आपके लिए इतना बहुत है, पीसीसी लिख दो। पीसीसी याद नहीं आ रहा है वैसे तो पीसीसी सबको याद आ जाएगा, तो दूसरा आप सीआरओ3 कर सकते हो, बट आप पीसीसी को ध्यान रखो, ठीक है। अब अगर उन्होंने क्वेश्चन बोल दिया, पेपर में आ गया कि रिएजेंट नहीं डालना है, पीसीसी नहीं डालना है, एग्जम्पशन दे दी कि पीसीसी नहीं डालना, क्या करोगे, कैटालिस्ट डालो, कैटालिटिक ऑक्सीडेशन करो। कैटालिटिक ऑक्सीडेशन पे हमें एक मेटल डालना पड़ेगा। सपोज पीसीसी नहीं डालना है, ये कंडीशन लगी हुई है, क्वेश्चन ऐसा है कि उसमें लगा दी कंडीशन कि नहीं डालना, तो दूसरा कैसे करोगे, तो दूसरा आपको ध्यान रखना है ऑल कन्वर्टेड टू अल या फिर ओन करने के लिए या तो कॉपर लिख दो या फिर क्या लिख दोगे, सिल्वर। ये सारा आपने अल्कोहल्स, फिनॉल्स एंड ईथर वाले चैप्टर में पढ़ा था कि आप ओल को अल या ओन कैसे बनाओगे। पीसीसी याद रखो। दूसरा क्या ध्यान रखोगे, पीसीसी याद नहीं आ रहा है या कंडीशन लगी हुई है कि हमने ये डालना ही नहीं है, कॉपर, कॉपर डाल दो या सिल्वर डाल दो, ठीक है, कॉपर डाल देना, तो ये ऐसे कर सकते हो। तो पहली रिएक्शन हो गई, क्या बोल सकते हैं उसको, दो हाइड्रोजन चले जाते हैं जब क्या होता है, ओल अल में चेंज होता है। Ol when converted to al या फिर ओन, तो क्या बन जाता है, dehydrogenation reaction, oxidation reaction. PCC ध्यान रखना है, पीसीसी की फुल फॉर्म पिरिडिन क्लोरोक्रोमेट। दूसरा आपको क्या ध्यान रखना है, कैटालिटिक ऑक्सीडेशन हो रही है, कॉपर, क्या करोगे, कॉपर, कॉपर ध्यान रखोगे। अब ये वैसे प्लस वन में, प्लस वन बोल रही हूँ, आपका अल्कोहल फिनॉल वाले चैप्टर में सब लिखा हुआ है, आप वहां से इसको रीड आउट भी कर सकते हो। अब उसके बाद नेक्स्ट कैसे बनेगा एलडी, अब ये तो बोल दिया कि ओल या अल बन, ओल, अ, अल बन रहा है या ओन बन रहा है, ठीक है, आप बोल रहे हो बन रहा है, बना के दिखाओ। तो सबसे पहले अब हमें क्या दिया, C H three, C H two, C H two, C H O, sorry एक मिनट चेंज कर लेते हैं इसको, C H two O H. दूसरा दिया C H three, C H two, C H O H, C H three. मेरे पास ये दो तरह की अल्कोहल है, कोई फर्क है इनमें? एक बहुत बड़ा फर्क दिख रहा है, और वो फर्क क्या है, सबसे पहले आप अपने फंक्शनल ग्रुप को हाईलाइट करो। ये फंक्शनल ग्रुप वाला कार्बन, ये फंक्शनल ग्रुप वाला कार्बन, ठीक है। क्या लगा हुआ है, अल्कोहल लगा हुआ है, ऑल तो लगा हुआ है, ऑल लगा हुआ है, ठीक है, लेकिन ऑल में बहुत बड़ा फर्क है। क्या फर्क है, फंक्शनल ग्रुप वाला कार्बन कितने कार्बन के साथ लगा है, एक और कार्बन के साथ लगा है, तो इसको बोलते हैं वन डिग्री। इसको क्या बोलते हैं, वन डिग्री। फंक्शनल ग्रुप वाला, ये फंक्शनल ग्रुप है ओ एच, ये उसका कार्बन कितने कार्बन के साथ लगा है, दो के साथ लगा है, तो इसको क्या बोलते हैं, टू डिग्री। इसको क्या बोलते हैं, टू डिग्री। तो पहली अल्कोहल मेरी वन डिग्री की है, दूसरी अल्कोहल मेरी कौन सी है, टू डिग्री की है, ठीक है। पहली अल्कोहल वन डिग्री की, दूसरी अल्कोहल टू डिग्री की। ये बात ध्यान रखनी है कि अल्कोहल कौन सी दी हुई है। काम एक ही करना है, अल्को हम चेंज करेंगे, हमने डिहाइड्रोजिनेशन करनी है, ऑक्सीडेशन करनी है, पीसीसी डालना है, लेकिन अल्कोहल अलग-अलग करके दे दी भाई, अब क्या करें, ठीक है। तो पहले वाली वन डिग्री की है, दूसरी आपकी कौन सी है, टू डिग्री की। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक। तो अभी क्या करेंगे, फर्स्ट वाले का ध्यान करते हैं पहले। ये वन डिग्री अल्कोहल है, ये टू डिग्री अल्कोहल है। जब आपको इसमें डाल के दे दिया पीसीसी, इसमें डाल के दे दिया कॉपर, एक ही बात है, कुछ मर्जी यूज कर लो, होना तो एक ही काम है। तो अब ध्यान रखना है कि क्या होगा, ठीक है, तो क्या होगा अभी वो ध्यान रखोगे, कैसे आपने ध्यान रखना है कि ऑक्सीडेशन हो रही है, इसमें डिहाइड्रोजिनेशन हो रही है, सब ध्यान रखोगे, ठीक। तो ध्यान दो इधर कैसे करेंगे, सब कुछ सेम, जहां पे आपका फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है, ये O के साथ वाला H ये हटाना है और उसके साथ जो कार्बन लगा हुआ है उसका H वो हटाना है। दोबारा से देख लो, ये लगा हुआ है लास्ट में C H two O H, O के साथ वाले H को गायब कर देना, जो उसके साथ कार्बन लगा हुआ है उसका एक हाइड्रोजन गायब कर देना, ठीक है। क्या बन जाएगा, C H three, C H two, C H two, C H, ये तो गायब हो गया, O बन गया एल्डिहाइड, सी एच ओ एल्डिहाइड होता है तो वो बन जाएगा। इस रिएक्शन में भी वही O के साथ वाला H, कार्बन, उसी कार्बन का H, ठीक है। मेन क्या होने वाला है, एक और रिएक्शन में आपको बता देती हूँ कैसे करना है। जोन सा भी आपको दे रखा होगा C H three, C H two, C H two O H, ये देखो ये जहां O लगा हुआ है उसके H को हटा दो, उसके साथ जो कार्बन लगा हुआ है उसके साथ हाइड्रोजन लगे होंगे, एक को कम कर दो, क्या बन जाएगा सी एच ओ, तो क्या बना C H three, C H two, C H O, ठीक है। बस इतना सा करना है। तो क्या बनेगा, अगर मैं एक O के साथ वाला और एक जो उसके साथ कार्बन लगा है उसमें से एक कम कर दो, लगा ही एक था तो एक हटा दो, क्या बना C H three, C H three, C H two, C double bond O, C H three, ठीक है। तो इस तरह से ये कन्वर्ट हो जाएगा। क्या कंक्लूजन मिल रहा है, अगर वन डिग्री अल्कोहल होती है तो क्या बनता है आपके पास, एल्डिहाइड, ठीक है। अगर वन डिग्री अल्कोहल होगी तो आपके पास क्या बनेगा, एल्डिहाइड, अल आ जाएगा। और अगर टू डिग्री होगी तो क्या आ जाएगा, कीटोन, तब क्या आ जाएगा, कीटोन। तो ये ध्यान रखना कि आपको एल्डिहाइड बनाने को बोल रहे हैं, ओल दे देंगे, एल्डिहाइड बनाना है, कीटोन बनाना है, तो क्या ध्यान रखना है कि अल्कोहल कौन सी है। वन डिग्री अल्कोहल दे रखी है, कॉर्नर पे लगी होगी, कॉर्नर पे लगी हुई है तो एल्डिहाइड बनेगा। अगर बीच में OH लगा हुआ है तो वो कीटोन ही बनाने वाला है, ठीक है। बीच में OH है तो कीटोन में, क्योंकि CO बीच में लगा होता है, बीच में OH है तो कीटोन बनेगा, कॉर्नर पे किसी साइड पे OH लगा हुआ है तो वो एल्डिहाइड ही बनाएगा, ठीक है। तो वी कंक्लूड दैट, क्या बात का पता लगा इससे, कभी भी आपने ओल है उसको अल में चेंज करना है, मतलब एल्डिहाइड में चेंज करना है या ओन में चेंज करना है, तो अल में चेंज करने के लिए जो अल्कोहल होती है वो हमेशा वन डिग्री, ओन में चेंज करने के लिए अल्कोहल टू डिग्री, थ्री डिग्री की तो हम यहाँ बात ही नहीं करेंगे, ठीक है। बस आपने ये ध्यान रखना है, वो क्या होनी चाहिए, टू डिग्री। ये क्या होनी चाहिए, अल्कोहल साइड में, और ये क्या होना चाहिए, अल्कोहल मिडल में होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ओ एच ग्रुप साइड में, कॉर्नर में, और यहाँ पे मिडल में, ठीक है, मिडल में। तो इस तरह से आप कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। मैकेनिज्म नहीं करने हमने किसी भी चीज का अभी, जिस चीज का मैकेनिज्म आएगा उसको करेंगे, सिर्फ कंसेप्ट से आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अभी जितने आप प्रिपरेशन कर रहे हो, मैकेनिज्म किसी का भी नहीं है सिलेबस में, ठीक है। For the CBSE point of view आपने मैकेनिज्म नहीं करने हैं, सिर्फ समझना है कि इसमें करोगे क्या, ठीक है, करोगे क्या। तो I think ये आपको क्लियर हो गया होगा। आप इसमें से लिख लेना इसको इसी तरह से, पहले बार बार बोल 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 के आपको अपने आप ही लर्न हो जाएगा। ओल को अल में चेंज करने के लिए वन डिग्री अल्कोहल, वन डिग्री अल्कोहल मतलब ओ एच कॉर्नर पे लगाओ, वो एक और कार्बन से ही जुड़ाओ, ठीक है। ओल को ओन में चेंज करने के लिए ओ एच बीच में लगाओ, वो दो और के साथ जुड़ाओ, कीटोन बन जाएगा, ठीक है, वो कीटोन बन जाएगा। करेंगे क्या, जब ओल को अल में करना है, ओल को ओन में करना है, दो हाइड्रोजन हटाने पड़ते हैं। दो हाइड्रोजन हटाने का मतलब है कि इसमें तो, अ, ऑक्सीडेशन होगी, या दूसरा नाम क्या बोलेंगे, डिहाइड्रोजिनेशन होगी। कैसे करें, पीसीसी डाल देते हैं, और क्या डाल सकते, पीसीसी नहीं मिलेगा तो क्या डालेंगे, कॉपर डाल देंगे, कॉपर भी नहीं मिलेगा तो क्या डाल देंगे, सिल्वर डाल देंगे। क्लियर है? तो इस तरह से लर्न हो जाएगा आपको। अब नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट है एल्कीन से ओल, अल या ओन। ईन से ईन दिया होगा, अल बनाना है या ओन बनाना है, अल बनाना है या ओन बनाना है। ये वाली रिएक्शन ना सब प्लस वन क्लास में पढ़ते हैं और उसमें तो इस पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। इसको बोला जाता है ओजोनोलिसिस, ठीक है, ओजोन ब्रेकडाउन, ओजोनोलिसिस, ओजोन का ब्रेक होना, ओजोन का ब्रेक होना, ठीक है। तो कैसे करेंगे, एक एग्जांपल दे रही हूँ, फिर इसमें मैं आपको दो क्वेश्चन एज अ होमवर्क दूंगी, वो आपने करने हैं और मुझे कमेंट में बताना है कि उनका आंसर क्या आएगा, ठीक है। तो फर्स्ट लेते हैं, मैं आपको दो कराऊंगी फिर आप करोगे। क्या होगा, इनको कैसे करेंगे, आपको एग्जांपल दिया C H three, C H two, C H double bond C H two, C H, C H ये आपको दे दिया, ठीक है। और आपको बोला कि इसकी ओजोनोलिसिस करो। ओजोनोलिसिस करने के लिए इसमें O3 डाल देंगे। O3 किसकी प्रेजेंस में डालते हैं? जिंक की प्रेजेंस में, और साथ में हाइड्रोनियम आयन या कभी-कभी वाटर भी प्रेजेंट होता है। मेन हमारे लिए ऑर्गेनिक का ये होने वाला है कि आपने इसको देखना है, कैसे करेंगे, कैसे कन्वर्ट होगा। ईन को ओजोनोलाइज करो, ओजोनाइड करो, ओजोनाइड प्रोडक्ट बनाओ, और लास्ट में आते आते हमारा चैप्टर है Aldehydes एंड Ketones, तो हमें अल और ओन बनाना है इसको, तो वो कैसे बनाएँगे, इसको ले लो सबसे पहले। इसको लिया, ओजोनोलिसिस आपको दिख रही है यहाँ पे, सबसे इंपॉर्टेंट है, तो आपने इसका ध्यान रखना है कि ये कब आएगा, एक ही रिएक्शन है, तो सबसे पहले ध्यान रखो कैसे करोगे। सी एच थ्री कुछ नहीं है इधर, सिर्फ डबल बॉन्ड अलग सी लग रही है, बाकी सारे तो कार्बन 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 आ रहे हैं, डबल बॉन्ड दिख गई, अनसेचुरेशन दिख गई इसमें, तो उस पर कुछ करेंगे। C H two C H, double bond को नहीं लिख रही मैं अभी, बना नहीं रही। C H C H three कुछ अलग लगा था ना, उसको छोड़ दिया। अब ये जो तीन ओ थ्री है ना, ओ थ्री तीन एटम दिख रहे हैं आपको यहाँ ऑक्सीजन के, उनको यहाँ पे लिखते हैं तोड़ के, क्योंकि ओजोन को ब्रेक करना है, ओजोन की लिसिस तोड़ो, तो उसको तोड़ के लिख दिया ऐसे, ठीक है, तोड़ दिए ना तीनों। अब और भी फर्दर ब्रेक डाउन कर दो, ऐसे टूट गए, ठीक है, और टूट गए। अब ये टूटने के बाद तीन पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं, जिसमें से हमें मिडल वाला पार्ट कोई काम का नहीं है, मतलब काम का तो है लेकिन हम नहीं देखेंगे, हम बीच वाले दो देखेंगे बस, फर्स्ट और लास्ट कॉर्नर वाले देखेंगे, second and this one is third. हमने ऑर्गेनिक वाले पार्ट देखने हैं क्योंकि हमें अल या ओन बनाना है, तो वो एक ऑक्सीजन परऑक्साइड बना देता है, उसका कोई काम नहीं है, परऑक्साइड बन जाता है, बस ये ध्यान रखेंगे। अब लिखोगे कैसे, तीन पार्ट टूट गए, जहां पे मुझे जो कंपाउंड दिया था उसको लिया, जहां डबल बॉन्ड थी वहां पे मैंने तीन ऑक्सीजन को लगा दिया, ओजोन को ब्रेक करके लगा दिया, तोड़ दिया, एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट। ओजोन ने उस पूरे कंपाउंड को तीन पार्ट में, ओजोनोलिसिस के जो तीन पार्ट में टूट चुकी है, ऑर्गेनिक कंपाउंड दो पार्ट में आ गया, बीच वाला ऑक्सीजन यहाँ चला जाएगा, ठीक। तो अब होगा क्या, कैसे लिखेंगे, ध्यान इधर रखना, सी एच थ्री, फिर उसके बाद सी एच टू, इधर से स्टार्ट करते हैं, C H three, C H two, अब आ गया मेन सी एच, ऊपर तो यहाँ पे कट लग गया, इधर तो जाना नहीं, इधर तो जाना नहीं, सी एच नीचे आ जाओगे ओ, क्या बन गया सी एच ओ, आ गया एल्डिहाइड, टूट गया ना, प्रोपीन टूट गया अल में, प्रोपीन ने, सॉरी पेंटीन ने क्या दे दिया हमें, प्रोपेनल दे दिया, ईन से अल तो आ गया ना, ईन से अल लाना हो ओजोनोलिसिस कर दो, चाहे वो टूट के छोटा हो जाए, लेकिन ईन से अल बनाना है तो आपको ध्यान रखना है आप ओजोनोलिसिस कर सकते हो, चाहे वो टूट के छोटा हो रहा है। दूसरा, बीच वाले को छोड़ो, अब आ जाओ आगे <clears throat> इस साइड पे, यहां से स्टार्ट करो, सी एच थ्री प्लस का साइन लगा दो, सी एच थ्री, फिर इधर जाओ सी एच, और नीचे ऊपर तो जा नहीं सकते, कट लगा हुआ है, नीचे इसी के पार्ट को देखो, थर्ड पार्ट में, सिर्फ थर्ड पार्ट में C H O, C H three C H O, ठीक है। तो दो हमें एल्डिहाइड मिल रहे हैं। अब ना आप चेक कर सकते हो कि क्या मेरी कोई मिस्टेक हो रही है, तो आपने देखना है कि आपको कितने कार्बन मिले थे, प्रोपीन कितने मिले थे, एक दो तीन चार पांच, फाइव कार्बन मिले। क्या ओजोनोलिसिस करने के बाद फाइव कार्बन बच रहे हैं या कुछ कम हो रहा है? वन टू थ्री फोर फाइव, तो यू आर एब्सोल्युटली राइट, ठीक है। तो जब हमने क्या मिला था, प्रोपीन मिला, पेंटीन मिला, पेंटूइन मिला, उसकी ओजोनोलिसिस करी तो एक मुझे मिल गया प्रोपेनल और दूसरा मुझे मिल गया इथेनल, ठीक है। एक मिल गया प्रोपेनल और दूसरा मिल गया इथेनल, ठीक है, क्लियर है। एक और कर लेते हैं, फिर आपके लिए होमवर्क होगा। अब दूसरा मिला टू मिथाइल पेंट टू ईन, ये आपको दे दिया और इसकी ओजोनोलिसिस करनी है। पहले स्ट्रक्चर बनाते हैं। Pent means five, one two three four and five, numbering कर देंगे। सेकेंड नंबर पे मिथाइल और सेकंड नंबर पे वन से टू, टू से थ्री जाने से पहले बीच में double bond, H H complete करेंगे, वन टू थ्री फोर। तो आपने एच को ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। ओजोनोलिसिस करें इसकी। ओजोनोलिसिस करने पे जहां डबल बॉन्ड है वहां पे तीन ऑक्सीजन को लगा दो। कैसे लगाएंगे, कैसे ध्यान रखना है, C H three C H C H C C H three C H three और तीन ऑक्सीजन लगाने जो हैं वो कैसे लगेंगे, ओ ओ और इधर से, चाहे थोड़ा टेढ़ा करके लगा दो, तीन पार्ट में तोड़ दो, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है, first second and third, clear है। टूट जाएंगे। नाम लिख दो इनके, नाम कैसे लिखेंगे, पीछे से स्टार्ट करते हैं, रेगुलरिटी आपने यहाँ पे वो रखनी है, यहाँ से C H three C H two C H, ऊपर कट लग रहा है, नीचे आ जाओ सी एच ओ, बीच वाले को छोड़ देंगे। अब यहां से क्या दिख रहा है, C H three सी, अब थोड़ा गड़बड़ हो सकती है, ये वाले कार्बन को ध्यान से देखना, थोड़ा बड़ा करके दिखाती हूँ आपको। ये वाले कार्बन को, ये सी, ये इधर ओ के साथ भी जुड़ रहा है और ये सी एच थ्री के साथ भी, तो इस वाले सी को, ये वाला जो सी है यहाँ लिखा, ओ के साथ भी जुड़ रहा है, ऊपर लगा दो ओ, और इधर क्या लगा दो कि सी एच थ्री। अरे ये तो कीटोन बन गया, ठीक है। तो जब ओजोनोलिसिस करोगे तो एल्डिहाइड भी बनता है और कीटोन भी बनता है। क्लियर है? एल्डिहाइड भी बनता है और कीटोन भी बनता है। कार्बन काउंट कर लो कितने थे, one two three four five six. यहाँ कितने मिले, one two three four five six. तो एब्सोल्युटली राइट। क्या नाम बनेंगे? प्रोपेनल, प्रोपेनॉन, प्रोपेनॉन। ठीक, तो आप चेक भी कर सकते हो क्या आप सही हो या नहीं हो। ठीक है, तो क्लियर है आपको कि ये किस तरह से आपको बनाने हैं। ओजोनोलिसिस आपकी यहाँ पर हो गई। नेक्स्ट अब आपके लिए एक होमवर्क है जो आपने करके रखना है, ओजोनोलिसिस करके दिखानी है वन फिनाइल हेक्सटोइन की स्ट्रक्चर बनाओगे और उसकी ओजोनोलिसिस कैसे होती है वो आपने करनी है। ठीक, और दूसरा है आपके लिए, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हो, ठीक है, इसकी हो जाएगी, आप एक बार करना। दूसरा आप करोगे ओजोनोलिसिस ब्यूट टू इन की, और एक आप करोगे प्रोपीन की। ये तीन आपने करके देखने हैं कि आपसे इनकी ओजोनोलिसिस हो रही है या नहीं। So this is your homework, ठीक है। बट अभी एक टॉपिक और करेंगे, वो ख़त्म करेंगे, फिर आज का ये टॉपिक कंप्लीट, मतलब जहाँ पे आपका प्रिपरेशन हो जाएगा जिनसे हम Aldehydes और Ketones दोनों बना सकते हैं। पहला क्या किया था, ऑक्सीडेशन कर दो, जिसको डिहाइड्रेजन, डिहाइड्रोजनेशन भी बोलते हैं। क्या डालोगे, पीसीसी, या फिर क्या डालोगे, दूसरा क्या डालोगे, कॉपर या सिल्वर। अच्छा, अब दूसरा क्वेश्चन, वन डिग्री से अल्कोहल से क्या बनेगा, एल्डिहाइड। टू डिग्री से क्या बनेगा, कीटोन। ठीक है, बस इतना ध्यान रखना है उसमें। अब ओजोनोलिसिस पे क्या ध्यान रखना है कि अल्कीन टूट जाती है, तीन ऑक्सीजन लगाने हैं, तीन पार्ट हो जाते हैं, पहला पार्ट लेना है, बीच वाला छोड़ दो, थर्ड पार्ट लेना है। इस तरह से हम लर्न कर सकते हैं। इससे एल्डिहाइड भी बनता है, इससे कीटोन भी बनता है, लेकिन वो टूट जाते हैं। अगर मुझे हेक्सीन दिया है तो मैं हेक्सेनल नहीं बना सकते, हम उसको ब्रेक करके बनाते हैं, फिर हम काउंट कर लेंगे कि हमारे हाइड्रोजन बराबर हो रहे, कार्बन बराबर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप करोगे। अब नेक्स्ट है लास्ट वन, अब करेंगे एल्काइन से एल्डिहाइड या कीटोन। इसमें मेनली कीटोन की स्टडी होती है, ठीक है। एल्डिहाइड का बहुत कम रहेगा इसमें, ये कीटोन के लिए ही माना जाता है, लेकिन एल्डिहाइड बनता है, ठीक है। तो मैं एल्डिहाइड से ही स्टार्ट करूंगी। तो हाइड्रेशन होती है यहाँ पे। तो सबसे पहले हमने एक एल्काइन, सिंपलेस्ट एल्काइन ले लिया। इसमें क्या करना है, H G positive H two S O four की प्रेजेंस में ऐसे आपको रिएक्शन दे देगी। तो ध्यान रखना है इन दोनों की प्रेजेंस में वाटर डलता है, एच ओ एच करके लिख लो ये, ठीक है। एच जी पॉजिटिव की जगह कई बारी पूरा H G S O four भी लिखा हुआ मिल सकता है, लेकिन ज़्यादातर एच जी पॉजिटिव ही आएगा। एल्काइन दिया, इथाइन दिया, मर्क्यू, मर्क, मरकरी डाल रहे हैं सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में। ये दोनों का मतलब है कि वाटर ऐड हो रहा है, कई बार ये साथ में वाटर लिखा हुआ भी मिलता है, नहीं तो आपको ऐसे ध्यान रखना है। अब आपका काम क्या होगा, वाटर के ऊपर नेगेटिव पॉजिटिव साइन लगाओ, इधर भी नेगेटिव पॉजिटिव लगा लो, ठीक है। अभी तो एक पे नेगेटिव लगा लो, एक पे पॉजिटिव लगा लो, आपकी मर्जी है जैसे मर्जी लगा लो, क्योंकि सिमिलैरिटी, सिमेट्रिकल एल्कीन है वो, दोनों जगह एच एच बराबर है तो सिमेट्रिकल है, ठीक है। अब क्या करोगे नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या ध्यान रखना है, ये कुछ आपके लिए नया है तो ध्यान रखना। सबसे पहले पॉजिटिव वाला पार्ट इधर भेज दो, नेगेटिव वाला पार्ट इधर भेज दो, ठीक है, ऐसे आपने भेज देना है, क्या बन जाएगा, ठीक है। तो ये सिंपल आपको करके देखना है, और फिर उसके बाद क्या होगा, क्या बनेगा, सी एच और उसके पास क्या आ गया, ओ एच, सी एच और उसके पास आ गया ओ एच, सी एच और उसके पास आ गया एच, दो, एक पहले से था एक, एक और आ जाएगा, और डबल ट्रिपल बॉन्ड की जगह क्या हो जाएगी, डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड की जगह क्या हो जाएगी, डबल बॉन्ड। अब ना मैं इसको ऐसे घुमा के स्ट्रक्चर को ऐसे लिख देते हैं, C H two double bond C H O H. तो ये आप जैसे मर्जी लिख सकते हो, सिर्फ ऐसे लिख लिया, आ, ठीक। तो अभी ना इस स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, अब ध्यान रखना, इस रिएक्शन में आपको ओल दिख रहा है और साथ में ईएन दिख रहा है, इन, तो इसको बोलते हैं इनोल। इसको क्या बोलते हैं, इनोल। इनोल मतलब जहां पे डबल बॉन्ड हो और ऑक्सीजन इकट्ठे इकट्ठे पड़े हुए हैं, ओ एच और डबल बॉन्ड, इनोल, ओ एच और डबल बॉन्ड, इनोल, ठीक है। अब इसमें क्या होती है, टोटोमेरिज्म, हाइड्रोजन की प्रोटॉन की शिफ्टिंग होगी और ये कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये इसमें सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है जो कि आपको ध्यान रखना है, और वो क्या है, इधर देखना, आपने क्या करना है, जब कभी भी इनोल बन जाएगा, ओ एच डबल बॉन्ड आ गए, प्रोटॉन की शिफ्टिंग कर दो, और वो कैसे करनी है ध्यान इधर रखोगे। ये जो H है ये क्या हो जाएगा, ये वाला जो H है, ठीक, वो इधर शिफ्ट हो जाएगा इस वाले कार्बन पे, और डबल बॉन्ड क्या हो जाएगी, इधर शिफ्ट हो जाएगी। तो एक बार दोबारा देखो कि कैसे किया है।
सबसे पहले ये सब हटा देते हैं यहाँ से। ये आपको इनॉल दिया है, इनॉल का ये रब कर लेते हैं, ओ और एच, ओ एच है और डबल बॉन्ड है, क्लियर। तो आपने जब कभी भी इनॉल ओ एच और डबल बॉन्ड इनॉल आ जाता है, इसमें प्रोटॉन शिफ्टिंग दिखानी होती है। प्रोटॉन शिफ्टिंग कैसे दिखाओगे? डबल बॉन्ड को इधर शिफ्ट कर दो, डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगी, एच इधर चला जाएगा, साथ वाले कार्बन पे क्या बन जाएगा, सी एच, कितने थे पहले दो, एक और आ जाएगा C H three, C H और नीचे डबल बॉन्ड ओ, तो ये क्या बन गया, बन गया ना aldehyde, C H double bond O. तो यही तो बनाना था एल्डिहाइड। एल्काइन लिया, क्या डाला, मरकरी, सल्फ्यूरिक एसिड की mercurous H, H G S O four डाला, सल्फ्यूरिक एसिड की प्रेजेंस में हाइड्रेशन कराई, इनोल बना, इनोल मतलब ओ एच आ गया, डबल बॉन्ड आ गई। अब क्या करें, प्रोटॉन शिफ्ट कराओ, टोटोमेरिज्म करा दो। तो यहाँ पे जैसे ही टोटोमेरिज्म हुई तो हमारे पास एल्डिहाइड आ गया। क्या आ गया, एल्डिहाइड आ गया। अब एक और करते हैं, ठीक है, एक और करेंगे। अब लेते हैं C H three C H triple bond C, एक second, C triple bond C H, ठीक है। अब इसमें हमने डालना है, किसकी प्रेजेंस में हो रही है ये reaction, H G plus two H two S O four, क्या डालेंगे, वाटर। अब ध्यान रखना है, अब आपकी जो एल्कीन है वो अनसिमेट्रिकल है, अनसिमेट्रिकल है। पहले क्या था, C H triple bond C H, दोनों जगह हाइड्रोजन बराबर थे, हाइड्रोजन बराबर थे तो मैंने एक पे एच लगा दिया, एक पे ओ एच, अपनी मर्जी से लगा दिया, जिस पे मर्जी लगा सकते हो। लेकिन अभी अनसिमेट्रिकल, एक पे हाइड्रोजन है, एक पे नहीं है। अब जो वाटर डालना है ना, negative positive, according to Markovnikov rule डालना है। मार्कोनिकोव रूल क्या कहता है, positive part will migrate where there is more hydrogen, negative part will migrate to that carbon where there is less hydrogen. तो लेस क्या है ही नहीं इसके पास, तो इधर हमने शिफ्ट कर दिया, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है, जब आपकी एल्कीन सिमेट्रिकल थी, दोनों जगह एच एच बराबर थे, तो आपने क्या किया, H और OH को अपनी मर्जी से शिफ्ट कर दो, एक पे H भेज दो, एक पे OH भेज दो। बट अगर आपकी अनसिमेट्रिकल एल्काइन, एल्काइन आ चुकी है तो आप H और OH में H पॉजिटिव को वहाँ भेजोगे जहाँ पे कार्बन जो डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्डेड है, जहाँ पे ज्यादा हाइड्रोजन है। OH को कहाँ भेजोगे? जहाँ कम हाइड्रोजन है। मतलब मार्कोनिकोफ रूल को फॉलो करोगे, आपने M रूल लगाना है, ठीक है। M रूल लगाने के बाद अब यहाँ पे फिर से इनॉल कुछ बन जाएगा। इनॉल बनते ही सी एच थ्री सी, ये ओ एच इधर आ गया, ओ एच यहाँ पे डबल बॉन्ड, जब कुछ लगता है तो एक बॉन्ड कम हो जाती है, तीन की बजाय दो बॉन्ड हो जाएँगी, और लगाओगे तो एक और बॉन्ड खत्म हो जाएगी। सी एच एच के साथ ये आ गया, बन गया ना फिर से इनोल, फिर से इनोल बन गया, ओ एच भी आ गया, डबल बॉन्ड भी आ गई। इसका मेन रोल होने वाला है, ये सिंगल बॉन्ड का कोई काम नहीं है, ये डबल बॉन्ड और ओ एच में आपस में शिफ्टिंग होगी अब, ठीक है। ऑल भी आ चुका है, ईन भी आ चुका है इकट्ठे एक इनके बीच में, तो इसका नाम हो गया इनोल। अब कर दो इनोल की शिफ्टिंग, इनोल की शिफ्टिंग कैसे करोगे? इनोल की शिफ्टिंग, ये H इधर भेज दो, डबल बॉन्ड को इधर ले लो, H जाएगा इधर, डबल बॉन्ड आएगी इधर, तो क्या बन जाएगा? इधर उधर कुछ नहीं करना, सिंगल बॉन्ड को नहीं देखना, सिंगल बॉन्ड का कोई काम नहीं है। किन किन का काम है? इनका मतलब ई एन का और ओल का, एन का कोई काम नहीं है। इन और ओल में शिफ्टिंग होती है, इनॉल में, ठीक है, इन में और ओल, ई एन में, ई एन मतलब डबल बॉन्ड में शिफ्टिंग होगी और किसके साथ होगी? इसमें, ठीक, इसकी वजह से C H three, single bond का कोई काम नहीं है, डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट, एच इधर शिफ्ट, सी डबल बॉन्ड इधर शिफ्ट, डबल बॉन्ड एक पहले से थी एक और आ गई, ओ एच इधर चला गया, सी एच थ्री बन गया ना कीटोन, बन गया ना कीटोन, ठीक है, तो कीटोन बन गया यहाँ पे। इधर से आपको एक बात का कंक्लूजन निकलेगा और वो ये है, जब आप सिंग, आ, सन, आ, सिमेट्रिकल एल्काइन ले रहे हो, सिमेट्रिकल एल्काइन कौन सी होती है आपकी? सिमेट्रिकल एल्काइन होती है ये, जिसमें दोनों जगह हाइड्रोजन हाइड्रोजन बराबर होते हैं। इसका नाम क्या होता है? इथेनल। और अगर कॉमन नेमिंग याद हो तो इसको क्या बोलेंगे? कॉमन नेमिंग तो हम बाद में एसिटल्डिहाइड की करेंगे, तो इसको ऐसे ही कर लेते हैं, इथेनल बोल रही हूँ मैं, इसको इथाइन बोलेंगे, इथाइन सॉरी, इथेनल तो बनेगा इससे, ठीक। तो ये हमने कर लिया, ठीक है। तो इथाइन होगा, सिमेट्रिकल एल्कीन होगा, तो इससे हमेशा क्या बनेगा आपका? इथेनल।
क्या बनेगा? इथेनल। तो सिमेट्रिकल आपकी एल्कीन है, ठीक है, इथाइन, और उसने क्या बना दिया? इथेनल, एस्टेल्डिहाइड भी बोलेंगे जिसको। बट अगर आपकी इसके ऊपर कोई और आ गई एल्काइन, प्रोपाइन हो गई, ब्यूटाइन हो गई, पेंटाइन हो गई, वो कभी भी एल्डिहाइड नहीं बनाएगी, वो हमेशा क्या बनाएगी? कीटोन। इसलिए मैंने आपको बोला था ना ये रिएक्शन कीटोन के लिए मेन है। तो आपकी एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है, except ethyne all other alkyne forms ketone, ठीक है, क्योंकि वो शिफ्टिंग ही इस तरह से होगी कि ओ बीच में आएगा और ओ बीच में आने की डबल बॉन्ड आएगी, फिर ओ बीच में आएगा, ओ बीच में आएगा तो कीटोन बनेगा, ठीक। तो आपको बस क्या करना है, आपको सिर्फ इतनी सी बात का ध्यान रखना है, जब आपके पास सिमेट्रिकल एल्कीन होती है, नेगेटिव पॉजिटिव जहां मर्जी लगा दो, बट अगर आपके पास सिमेट्रिकल एल्कीन ही नहीं है तो आपको मार्कोनिकोफ रूल को फॉलो करना है। मार्कोनिकोफ रूल फॉलो करते ही आपने सिर्फ देखना है इनोल, इन और ओल, इन डबल बॉन्ड की शिफ्टिंग और उसका ओल का एच उठा के जहां से डबल बॉन्ड ली है उस वाले कार्बन पे शिफ्ट कर दो। एक OH इधर से, मतलब सिर्फ इसको देखना है, इसको नहीं लेना, इसका कोई काम नहीं है, इनको देखो, एच इधर जाएगा, डबल बॉन्ड इधर आएगी, इनोल अपने आप ही किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कीटोन में या फिर एल्डिहाइड में। मेनली किसमें होता है, कीटोन में, ठीक है। तो ये आपने आज कुछ किया कि क्या क्या पढ़ा। आज आपने पढ़ा कि आप कैसे ऑक्सीडेशन कर सकते हो, कैसे आप डिहाइड्रोजिनेशन कर सकते हो, पीसीसी डालो, कॉपर डालो, और दूसरा मैंने आपको सिल्वर बताया। आपने क्या ध्यान रखना है, पीसीसी या कॉपर। फिर दूसरा हमने ओजोनोलिसिस करी। ओजोनोलिसिस में तीन पार्ट में ऐसे ओ ऊपर एक इधर इधर ब्रेक कर देते हैं, ये वाला पार्ट लेना है, ये बीच वाले को छोड़ दो, वो ऊपर जाके, आ, परऑक्साइड बनाता है। हमें तो ऑर्गेनिक के पार्ट्स देखने कि क्या क्या बन रहा है, ठीक। और थर्ड हमने पढ़ा इनोल से कैसे हम टोटोमेरिज्म करके प्रोटॉन शिफ्ट करके एच प्लस को शिफ्ट करके बनाएंगे, और ये किसमें, एच जी को देख के करना। कई बारी ना आपको लिखा हुआ आ जाएगा ये रिएक्शन दे दी एच जी, वाटर बताएंगे ही नहीं, तो आपको ध्यान रखना है एच जी लिखा हुआ है ना, एच जी क्या करेगा, एच जी का मतलब है कि आपने वाटर डालना है, तो क्या पता कंफ्यूजन के साथ दे दे, H G H two S O four के साथ है तो दिमाग में आ जाए वाटर डालना है, कैसे डालना है, मार्कोनिकोफ रूल लगा के इनोल बनेगा, डबल बॉन्ड और ओ एच इकट्ठे इकट्ठे दिखेंगे। फिर क्या करेंगे, फिर डबल बॉन्ड को वहां से लेंगे, एच को दे देंगे, प्रोटॉन शिफ्ट हो जाएगा, कीटोन बन जाएगा या क्या बन जाएगा, एल्डिहाइड बन जाएगा। ज्यादा क्या बनता है, कीटोन, ठीक है। तो ये आपकी चार रिएक्शन कंप्लीट हो गई, मतलब ये वो मेथड है जिनसे आप प्रिपेयर कर सकते हो Aldehydes एंड Ketones बोथ। तो कल के लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि सिर्फ सिर्फ Aldehydes को कैसे बनाना है, सिर्फ सिर्फ और Aldehydes, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखनी है एक एक बात। Okay, thank you.